हेलो एब्रीवन वेल्कम वेक्ट टू दी एक्जाम ओरिजनल्स यूटूब चैनल मैं हूँ अधिती कुसवहा और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ संघाई को याद करने के एक इंटरस्टिंग ट्रिक के बारे में संघाई को बता दूँ के संघाई को नाम पर रखा गया है लेकिन अगर हम लोग इसके हैड को बताने वाली हूँ चाइना की कैपिटल वीजिंग में देखने को मलेगा तो संघाई जो है संघाई नाम से आप लोग ये अंसर दीजेगा कि इसका गठन कब किया गया था यानि कि इसको कब स्टेबलाइज किया गया था उसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट वॉक्स में जरूर बताईएगा तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले अगर हम लोग ट्रिक के बारे में बात करें तो ट्रिक जो है वो आप लोग याद रख सकते हैं इंडि ट्रक इन पाकिस्तान तो इस ट्रक के जरीए आप लोगों को दो कंट्री इस तो पहले ही कंफर्म हो गई होगी इंडियन से इंडिया आ जाता है और पाकिस्तान से पाकिस्तान आ जाता है तो दो कंट्री तो आप लोगों को साफ साफ दिखाई दे ही रही है बागी कि जो मे इंडिया और पाकिस्तान जो है वो स्टार्टिंग से संघाई कॉर्पोरेशन ओगनाइजेशन का पार्ट नहीं थे दौनों एक साथ 2017 में इसका पार्ट बने थे तो ये आप लोग याद रखिएगा कि इंडिया और पाकिस्तान जो है वो दौनों संघाई कॉर्पोरेशन बने थे तो वो सम्मिट कहां पर हुई थी इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट वक्स में जरूर दीजेगा मैं आप लोगों को इतनी सारी ट्रिक्स बताती हो तो मेरा भी यह राइट बनता है कि मैं आप लोगों से कोश्चन पूछूं तो आप लोग प्लीस उन कोश्चन के आंसर जरूर दिया कीजिए बना फिर आगे की वीडियो में मैं आप लोगों को इनके बारे में डिसकस कर दिया करूँगी तो आप हम लोग कंट्री के बारे में बात कर लेते हैं तो जैसा कि इंडिया से तो आप लोगों को कंफर्म हो ही गया होगा कि इंडिया से हमारी छिपी हुई हैं हम लोग इनके बारे में अगर बात करें तो टी से हमें ताजिकिस्तान देखने को मलती है जो कि एक सेंटरल एशियन कंट्री है तो यह आप लोग देख सकते हैं इसके बाद आर से हमें रसिया देखने को मलती है तो आप यह रूस या फिर रसिया को देख सकत तो ये भी इसका मेंबर हमें देखने को मलता है उसके बाद फिर यू से हमें उजवेकिस्तान देखने को मलता है तो ये भी एक सेंटरलेशन कंट्री है जो कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं उसके बाद फिर सी से हमें चाइना देखने को मलता है तो चाइना हमारा पडोस सिटी में देखने को मलता है तो इस नजरिये से चाइना जो है वो काफी important role play करता है संगाई corporation organization में तो आप लोग चाइना का नाम भी याद रख सकती हैं अब आगे हम लोग के से बात कर लेते हैं तो के से हमें दो कंटी देखने को मिलती हैं जैसा कि मैंने ने बताया यहां पर के टू लिखा हुआ है मैंने तो यह भी आप लोग याद रखिएगा कि के से हमें दो कंटी देखने को मिलती है किरगिस्तान और कजाकिस्तान तो यह धोनों भी हमें central Asian कंटी देखने को मिलती हैं तो इनके नाम भी आप लोग याद रख सकते हैं यह किरगेश्टान है और यह वड़ा सा जो ब्लू कलर में दिख रहा है कजाखिस्टान देखने कु मिलता है उसके बाद फिर एन्ड में पाकिस्तान से आप लोग पाकिस्तान का नाम याद रखी सकते हैं यह भी आप लोग याद रख लेजेगा इंडिया और पाकिस्तान तू क्लियर दिखी रहे हैं बाकी की truck से कौन कौन सी country मैंने बताएं तो truck से मैंने तजाकिस्तान, रसिया, उजवेकिस्तान, चाईना, किर्गिस्तान और कजाकिस्तान तो इनके नाम आप लोग जरूर याद तो इस तरीके से आज के वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि संगाई कोर्पोरिशन और्गनाइजेशन में कौन कौन सी कंट्रीज हमें देखने को मिलती है तो ये थी हमारी आज की इंटरस्टिंग ट्रेक वीडियो कैसा लगा ये आप लोग कमेंड वाक्स में जरूर बतायेगा और अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और वीडियो को लाइक कीजेगा और जादा से जादा लोगों को शेर जरूर कीजेगा इसके अलावा आप लोग हमारे यहाँ पर MPPSC की पढ़ाई को बजट फ्रेंडली बनाने के लिए exam originals जो है वो कई सारे courses लेकर आया है जिनहें आप लोग जो हैं लेकर या फिर अगर हम लोग कहें तो आप लोग भी हमारे साथ जुड़कर अपनी MPPSC की तयारी अच्छे तरीके से कर सकते हैं हमारी यहाँ आप लोगों को MPPSC का full course देखने को मल जाता है MPPSC prelims का cash course देखने को मिलता है MPPSC mains का भी crash course इसके लावा prelims और mains की test series भी देखने को मिलती है और MPPSC का full study material तो यह सब आप लोगों को हमारे यहाँ पर देखने को मिल जाता है आप लोग हमारा YouTube channel join कर सकते हैं हमसे WhatsApp का contact कर सकते हैं exam origins के नाम से हमारा app भी download कर सकते हैं इसके अलाबा भोपाल में जो हमारी offline classes हैं आप लोग वो भी join कर सकते हैं तो हमारे साथ जोड़कर आप लोग भी MPPSC की तयारी अच्छे तरीके से कर सकते हैं तो वीडियो को मैं यही तक रखती हूं मिलूगी अब में नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद